बताइए। नमस्कार बच्चों, मेरा नाम अमर यादव है, जोगलेकरवाड़ी मनपा माध्यमिक शाला सायन पूर्व। बच्चों, आज हम पॉलिटिकल साइंस में अंतर्राष्ट्रीय समस्या नामक पाठ का अध्ययन करेंगे। जैसा कि इसके पहले के पाठ में अंतर्राष्ट्रीय समस्या या समसामयिक समस्याओं के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय समस्या बच्चों, यह पूरे विश्व की समस्या है। वर्तमान समय में अगर हम इस पे चर्चा करें तो इस समय कोविड-19 जो है कोरोना काल चल रहा है, यह पूरे विश्व की समस्या है। यह पूरे विश्व में महामारी फैली हुई है। ऐसी ही समस्याओं को अंतर्राष्ट्रीय समस्या कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय समस्या एक देश की नहीं होती है, वह पूरे विश्व की होती है। तो जब समस्याएं किसी एक देश से हटकर सारे देश की हो जाती हैं, पूरे विश्व पटल पर फैल जाती हैं और इससे पूरा विश्व त्रस्त हो जाता है, ऐसी समस्या को अंतर्राष्ट्रीय समस्या कहते हैं। वर्तमान समय में मार्च 2020 से भारत में और विदेशों में जनवरी 2020 से फैली हुई यह महामारी, जिसे हम लोग कोरोना कहते हैं, यह एक जी, जीता जागता उदाहरण है हमारे सामने कि अंतर्राष्ट्रीय समस्या क्या होती है। बच्चों, हम अंतर्राष्ट्रीय समस्या पढ़ रहे हैं राजनीति शास्त्र में। तो अगर विगत वर्षों में देखा जाए तो कई ऐसी समस्याओं को पूरे विश्व ने झेला हुआ है। हम पीछे सौ वर्षों पीछे जाएं या दो सौ वर्ष पीछे जाएं तो इस विश्व धरातल पर कई समस्याएं आई जिसे पूरे विश्व ने झेला।
ऐसी समस्या को ही अंतर्राष्ट्रीय समस्या कहते हैं। बच्चों, एक ऐसी समस्या होती है जो एक ही जगह पैदा होती है, वहीं पे खत्म हो जाती है। लेकिन कुछ समस्याएं ऐसी हैं जो पूरे विश्व को हिला कर रख देती हैं। ऐसी समस्या को अंतर्राष्ट्रीय समस्या कहते हैं। मैं आशा करता हूं कि ऐसी अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं से लड़ने की और उनसे निदान पाने की कोशिश सभी राष्ट्र मिलकर करेंगे। ऐसी अंतर्राष्ट्रीय समस्या की देन है जो आज हमें इस तरह से अपने शिक्षा क्षेत्र में किस तरह से एक डेढ़ वर्षों से समस्याएं आई हैं, जिसे हम ऑनलाइन के माध्यम से हासिल कर रहे हैं। कोई छूट न जाए, यह एक आपातकाल की ही देन है कि ऐसी समस्या का निवारण हम ऑनलाइन शिक्षा के जरिए कर रहे हैं। विश्व पटल पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई समस्याएं आज भी हैं और पहले से पनपी हुई जो चली आ रही हैं, जिनका अभी तक अंत नहीं हुआ है। ऐसी बहुत सारी समस्याएं हमारे सामने हैं जिसे हम अंतर्राष्ट्रीय समस्या कहते हैं। आतंकवाद एक बहुत बड़ी समस्या हमारे सामने है। यह भी एक अंतर्राष्ट्रीय समस्या है जिसे पूरा विश्व झेल रहा है। आतंकवाद, माओवाद, नक्सलवाद, ऐसी समस्याएं हैं, लेकिन जिसमें से कि आतंकवाद जो है वह अंतर्राष्ट्रीय समस्या है। उसी तरह पर्यावरण को लेकर बच्चों कई बार ऐसी समस्याएं हुई तो मानवाधिकार संबंधी समस्याएं हुई। विश्व पटल पर शरणार्थियों की जो समस्याएं थी वह भी अंतर्राष्ट्रीय समस्या के रूप में सामने आई। तो इस तरह से अंतर्राष्ट्रीय समस्याएं जो होती हैं वह पूरे विश्व की समस्याएं होती हैं, चाहे वह प्राकृतिक देन हो, दैविक देन हो या मनुष्य निर्मित समस्या हो। कभी-कभी यह समस्याएं पूरे विश्व पटल पर असर करती हैं। इन्हीं समस्याओं को हम अंतर्राष्ट्रीय समस्या कहते हैं। बच्चों, ऐसी समस्याओं का निराकरण करने के लिए, उन्हें दूर करने के लिए विश्व पटल पर बहुत सारे कानून व्यवस्था, बहुत सारे नियम बनाए गए ताकि इन समस्याओं को वैश्विक स्तर पर, विश्व पटल पर उसे दूर किया जाए, समस्या का हल किया जाए। पाठ को आगे बढ़ाते हुए बच्चों, हम पहला टॉपिक शुरू करेंगे, मानवाधिकार। मानव एक सामाजिक प्राणी है, हम और आप जानते हैं, आपने इसके पहले की कक्षाओं में इसे पढ़ा हुआ है। ये मानवाधिकार यह मनुष्य विश्व स्तर पर जो अधिकार मनुष्य को प्राप्त है उसे मानवाधिकार कहते हैं। अब देखो बच्चों, मानवाधिकार की जो अवधारणा बनी, जब मानवाधिकार बनाया गया तो उसका रूप क्या रहा होगा, उसकी अवधारणा क्या रहेगी? तो प्राकृतिक जो अधिकार हैं मनुष्य के, इन बातों को ध्यान में रखते हुए ऐसी अवधारणाएं जो है निर्मित की जाती हैं। अब यहाँ पे प्राकृतिक अधिकार का अर्थ क्या होता है कि जब हम अर्थात मनुष्य विश्व पटल पर वैश्विक स्तर पर जितने भी मनुष्य हैं वह मनुष्य के रूप में जन्म लेने पर जो अधिकार होते हैं उनको हम प्राकृतिक अधिकार कह सकते हैं।
इस तरह से मनुष्य के रूप में जन्म लेने पर जो अधिकार प्राप्त होते हैं वह प्राकृतिक अधिकार जो है उसे हम कह सकते हैं। अब यहाँ पे मानवा अधिकार से क्या तात्पर्य है बच्चों, ये समझना जरूरी है। मानवाधिकार मनुष्य के रूप में तथा समाज के घटक के रूप में जीने के लिए आवश्यक अधिकार। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी होता है, वह समाज में जीता है, तो समाज में जीने के लिए उसे एक अधिकार भी प्राप्त है। तो मनुष्य समाज में जिस घटक के रूप में जीता है उसके लिए कुछ अधिकार आवश्यक होते हैं। अगर हम उदाहरण के तौर पर देखें, अमेरिका तथा फ्रांस की जो राज्य क्रांति के समय स्वतंत्रता, समता, बंधुत्व, न्याय जैसे मानवाधिकार मानवाधिकारों का समर्थन किया गया था। विश्व स्तर पर अगर हम देते देखें तो अमेरिका तथा जो फ्रांस की राज्य क्रांति हुई उस समय स्वतंत्रता, समता, बंधुत्व, न्याय जैसे मानवाधिकारों का समर्थन किया गया था कि यह जो है लागू होना चाहिए। और बच्चों, अब जैसा कि अभी मैंने बताया कि समता, बंधुत्व और न्याय, समता, बंधुत्व और न्याय, अभी इन अधिकारों की आपूर्ति करने के लिए लोकतांत्रिक शासन का होना आवश्यक है। और जब लोकतांत्रिक शासन होता है तब इन विचारों को बल मिलता है। ऐसे विचार जो समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व, न्याय, इन सबको बल मिलता है। तो ऐसे अमेरिका फ्रांस की राज्य क्रांति के समय हुआ तो उस समय यूरोप के अनेक राष्ट्रों ने लोकतांत्रिक शासन प्रणाली और संविधान को स्वीकार किया।
इसमें शासन के अधिकार भी सीमित हो गए। नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करना सरकार की महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी मानी। मानवाधिकार का उदय हुआ। मानवाधिकार की अवधारणा पूरे विश्व में प्राकृतिक अधिकार के आधार पर बना। क्योंकि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, वह समाज में रहता है तो उसे न्याय, बंधुत्व और समता के लिए मानवाधिकार का होना आवश्यक है। इस तरह से अमेरिका और फ्रांस की राजक्रांति के समय जो समता और बंधुत्व और न्याय का समर्थन किया गया, इससे जो लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था थी उसमें बल मिला। उसके बाद मानवाधिकार का उदय हुआ और उसके साथ साथ ही मानव मनुष्य या नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करना सरकार की महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी बनी। जब ऐसे नियम बनते हैं तब सरकार को भी उनकी रक्षा, हर नागरिक की, हर मनुष्य की रक्षा और सुरक्षा करने की ज़िम्मेदारी सरकार के ऊपर बढ़ जाती है। बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार में मानवाधिकार अवधारणा का उदय कैसे हुआ, यह भी जानना ज़रूरी है। पहले हमने मानवाधिकार देखा, चूँकि हम लोग राजनीति शास्त्र में अंतर्राष्ट्रीय समस्या का को पढ़ रहे हैं, तो अब अंतर्राष्ट्रीय समस्या में मानवाधिकार की अवधारणा कैसे? बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार को पढ़ने से पहले मानवाधिकार क्या है वह मैं थोड़ा थोड़े में आप लोग को बताना चाहता हूँ। जैसा स्क्रीन पे दिख रहा है, मानवाधिकार मूल रूप से अधिकार है जो प्रत्येक व्यक्ति को इंसान होने के कारण मिलते हैं। मानवाधिकार मानदंडों के एक समूह है जो मानव व्यवहार के कुछ मानकों को चित्रित करता है। ये जानना ज़रूरी है कि मानवाधिकार है क्या।
मानवाधिकार मूल रूप से जिंदगी जीने, आजादी और निजी सुरक्षा का अधिकार इत्यादि। देश में सभी को समानता का अधिकार समान रूप से दिया गया है। अगला है, मानवाधिकार में प्रत्येक व्यक्ति अपना लिंग, जाति, धर्म, संस्कृति, सामाजिक स्थिति की परवाह किए बिना हकदार है। ये वो मापदंड है जो मानव व्यवहार के कुछ मानकों का वर्णन करते हैं और कानून द्वारा संरक्षित है। मानव अधिकारों को दो व्यापक श्रेणियों में विभाजित किया गया है, नागरिक और राजनीतिक अधिकार। मानव अधिकारों के दुरुपयोग की जांच करने के लिए संयुक्त राष्ट्र समिति एनरोल रूजवेल्ट मानवाधिकारियों के प्रणेता थे। मानवाधिकारियों को संयुक्त राष्ट्र चार्टर में अपनाया गया है। कुछ राष्ट्र मानवाधिकारों का उल्लंघन करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय मानव अधिकारों के उल्लंघन की जांच करता है। मानवाधिकारों के जिनेवा सम्मेलनों में मानव अधिकारों को शामिल किया गया है। मानवाधिकारों में सरल और जटिल दोनों प्रकार के मुद्दे शामिल है। मानवाधिकार मानव अधिकारों का एक अनिवार्य हिस्सा है। तो इस तरह से हमने देखा अलग अलग तथ्यों द्वारा मानवाधिकार क्या है। अब अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार में मानवाधिकार, बच्चों हम अंतर्राष्ट्रीय समस्या पढ़ रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार में मानवाधिकार अवधारणा का उदय, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हो जाने के संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हो जाने पर मानवाधिकारों का वैश्विक घोषणा पत्र तैयार किया गया। मतलब विश्व स्तर पर घोषणा पत्र तैयार किया गया। 10 दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को संयुक्त राष्ट्र की आम सभा में यह घोषणा पत्र बहुमत से पारित किया गया। इसके बाद में वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में नागरिक और राजनीतिक अधिकारों की अंतर्राष्ट्रीय समझौता तथा आर्थिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक अधिकारों का समझौता है। इन दो समझौतों को संयुक्त राष्ट्र की आम सभा में मान्यता दी गई। ये दोनों समझौते अंतर्राष्ट्रीय कानून के भाग हैं और इन समझौतों का पालन करना सदस्य राष्ट्रों का, सदस्य राष्ट्रों के लिए अनिवार्य है। बच्चों, मानवाधिकारों में जीने का अधिकार, अनाज, वस्त्र, आवास, शिक्षा तथा स्वास्थ्य, इन प्रमुख अधिकारों का समावेश होता है। ये अधिकार मौलिक होते हैं। ये अधिकार सभी को प्राप्त हो, यह देखना राज्य का दायित्व होता है। तो कुछ इस तरह से मानवाधिकार, मानव का अधिकार मिले हैं, जहां पर राज्य की भी ज़िम्मेदारी होती है उसका निर्वहन कैसे करें। जैसे जीने के अधिकार के लिए जरूरी है अनाज, वस्त्र, आवास, शिक्षा तथा स्वास्थ्य, यह भी मानव अधिकार के अंतर्गत आता है और सभी मनुष्य को यह अधिकार मिलने चाहिए। यह भी राज्य सरकार का दायित्व बनता है। उसके बाद केंद्र सरकार फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानवाधिकार का संवर्धन करना, परंतु हर मनुष्य को यह आवश्यकता अनाज, वस्त्र, आवास तथा शिक्षा हर मनुष्य का आवश्यक है, जिसका दायित्व राज्य सरकार को दिया जाता है। शीतकाल, शीत युद्ध में काल में मानवाधिकार का प्रश्न अनेक बार संयुक्त राष्ट्र की आम सभा में प्रस्तुत किया गया है। शीत युद्ध के काल में मानवाधिकार का प्रश्न अनेक बार संयुक्त राष्ट्र की आम सभा में प्रस्तुत किया गया, जैसे कि वर्ण द्वेष मानवाधिकार विरोधी है। अफ्रीका का जो वर्ण द्वेष है, वहाँ पे काले गोरे का भेदभाव है। तो अफ्रीका में जो काले गोरे का भेदभाव है बच्चों, वो मानवाधिकार का विरोध करता है, क्योंकि मानवाधिकार में कहीं भेदभाव नहीं लिखा गया, समानता का भाव है, समता का भाव है, न्याय का भाव है, जैसा कि हमने पहले पढ़ा।
लेकिन अफ्रीका में तो जो वर्ण द्वेष है, वहाँ पर मानवाधिकार का विरोध हो रहा है, क्योंकि मानवाधिकार तो समता, समानता, बंधुत्व, न्याय पर चलता है। और जब अफ्रीका का जो यह वर्ण द्वेष है, यह मानवाधिकार विरोधी है, इसलिए वर्ण द्वेषी शासनों का बहिष्कार करने का निर्णय लिया गया। जो वर्ण विरोध मानवाधिकार विरोधी हैं, ऐसे लोगों का बहिष्कार करने का निर्णय लिया गया। उपनिवेशों को स्वतंत्रता, लोकतांत्रिक व्यवस्था का आग्रह, ये उसी के कुछ उदाहरण कहे जा सकते हैं। इसका विरोध किया गया। तो जब यूरोप में उपनिवेशवाद चालू हुआ और लोकतांत्रिक व्यवस्था चालू की गई, उपनिवेशवाद को समाप्त कर कर बच्चों, मैं समझता हूँ उपनिवेशवाद को आप लोग पढ़े हैं, तो ऐसे उपनिवेशवाद, उपनिवेशों को स्वतंत्रता मिलना और ऐसे समय में लोकतांत्रिक व्यवस्था को का आग्रह करना, यह वर्ण देश जो मानवाधिकार विरोधी हैं उनका विरोध करना होता है, उनको बहिष्कार का इस तरह से किया जाता है। अब देखो बच्चों, आधुनिक काल में जो वंशवाद, सीमावाद, आतंकवाद जैसी समस्याओं का कारण मानवाधिकारों का हनन हो रहा है। ये जैसा कि अभी स्क्रीन में देख रहे हो, आधुनिक काल में वंशवाद, सीमावाद, आतंकवाद, इनसे इनके कारण मानवाधिकारों का हनन हो रहा है। साथ ही अनेक वैश्विक प्रश्न जैसे संक्रामक रोग, पर्यावरण के लिए खतरा, प्राकृतिक आपदा के कारण मानव अधिकारों की अवधारणा भी अब भी व्यापक हो गई है। इस तरह की समस्याओं के कारण मानवाधिकार की जो अवधारणा व्यापक हो गई है, बड़े स्तर पर हो गई है। तो बच्चों, इस तरह से जो मानव अधिकार की अवधारणा है वो बढ़ रही है, क्योंकि समय समय पर वैश्विक स्तर पर जो समस्याएँ हमारे सामने आती हैं तो वहां पे मानवाधिकार का होना आवश्यक होता है, ऐसा दिखाई देता है।
अभी जैसे शुरू में मैंने बताया कि विश्व स्तर की समस्या कोरोना कोविड-19, जिससे पूरा विश्व परेशान है, तो ये जो कोरोना काल है इसमें भी मानवाधिकार का रूप व्यापक हुआ। सभी मनुष्य को इससे बचाना है, ऐसा व्यापक रूप मानवाधिकार का बढ़ जाता है। उसके साथ ही बच्चों, पर्यावरण संरक्षण, शाश्वत का भी समावेश मानवाधिकारों में दिखाई देता है। पर्यावरण संरक्षण बहुत हमारे मानवाधिकार, देखो यहाँ पे दिया है, पर्यावरण संरक्षण शाश्वत विकास का भी समावेश मानवाधिकारों में किया जाता है। ये समस्याएं मानवाधिकार के माध्यम से दूर की जाती हैं। बच्चों, मानवाधिकार के घोषणा पत्र में कुल तीस धाराएं हैं जो मानवाधिकार के लिए घोषणा नियम बने हैं, कानून बने हैं, उसमें कुल तीस धाराएं हैं। इस घोषणा पत्र में नागरिक स्वतंत्रता संबंधी धाराएं हैं। उसी प्रकार रोजगार का अधिकार, समान काम करने के लिए समान वेतन जैसे आर्थिक अधिकारों का प्रावधान भी है। सभी सदस्य राष्ट्र अपने नागरिकों को मानवाधिकार दे, यह अपेक्षा की जाती है। मानवाधिकारियों अधिकार के घोषणा पत्र की तरह ही बालकों के अधिकारों का घोषणा पत्र 20 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को प्रसारित किया गया। यह एक जानकारी है सभी बच्चों के लिए, मानवाधिकार का घो, जो घोषणा पत्र है उसमें कितनी धाराएं हैं। अगला टॉपिक है बच्चों, मानवाधिकार और भारत। तो मानवाधिकार और भारत, इन दोनों के बारे में भारतीय संविधान में मानवाधिकारों को मौलिक अधिकारों का स्थान दिया गया है। जो हमारा भारतीय संविधान है बच्चों, उसमें जो मानवाधिकार है उसको मौलिक अधिकार का स्थान दिया गया है। मौलिक अधिकार मतलब प्रत्येक व्यक्ति के लिए वो अधिकार है ही है, खुद का उसका अधिकार है।
जो जिसे मौलिक अधिकार कहते हैं। संविधान के मौलिक अधिकारों के साथ ही बच्चों, कमजोर वर्ग, महिला, अल्पसंख्यकों की सुरक्षा का दायित्व सरकार पर है। तो ये जो मौलिक अधिकार है उसके साथ साथ जो कमजोर वर्ग है, जो गरीब है, उसके साथ साथ महिला, अल्पसंख्यकों, ऐसे लोगों की सुरक्षा का दायित्व सरकार पर है। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे नाइनटीन नाइन्टी थ्री में मानवाधिकार सुरक्षा कानून बनाया गया। बच्चों याद रखें कि वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में मानवाधिकार सुरक्षा कानून भारत में बनाया गया और इसी कानून के अंतर्गत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग तथा राज्य मानवाधिकार आयोग स्थापित किए गए। यहाँ पे ध्यान देने योग्य बात है बच्चों कि जब उन्नीस सौ तिरानवे में मानवाधिकार सुरक्षा कानून बनाया गया, इस कानून के अंतर्गत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग तथा राज्य मानवाधिकार आयोग स्थापित किए गए हैं। मानवाधिकार का हनन होने पर उससे संबंधित शिकायत पर ध्यान देना तथा उस संबंध में उचित कार्रवाई करना यह मानवाधिकार आयोग का दायित्व है। बच्चों, ये था मानवाधिकार और भारत। कब से मानवाधिकार भारत में लागू हुआ, उसके बाद इसके अंतर्गत राष्ट्रीय मानवाधिकार और राज्य मानवाधिकार आयोग की स्थापना भारत में की गई। उसके साथ मानवाधिकार का अगर कोई कहीं हनन होता है, उसकी शिकायत देने होने पर मानवाधिकार आयोग का दायित्व बनता है कि वह उस पर कार्रवाई करे।
इसके बाद आता है बच्चों पर्यावरण। पर्यावरण जैसे स्क्रीन पे देख रहे हो, साँसें हो रही कम, आओ पेड़ लगाए हम, विश्व पर्यावरण दिवस, धरती को अगर धरती को अगर है बचाना, पर्यावरण रक्षा का लक्ष्य बनाना। तो अगला टॉपिक पर्यावरण है। वर्तमान काल में बच्चों जो मानवाधिकार की अवधारणा है वो बहुत ही व्यापक हो गई है, लोगों तक पहुँच गई है, लोग जान गए हैं, अपनी सुरक्षा पहचान गए हैं, अपने अधिकार को जान गए हैं। तो वर्तमान समय में ये जो मानवाधिकार की अवधारणा है वह व्यापक हो गई है और ऐसा माना जाता है कि सुरक्षित पर्यावरण एक महत्वपूर्ण मानवाधिकार है। हम ANTARASHTRIYA SAMSYA के अंतर्गत पर्यावरण के बारे में चर्चा कर रहे हैं और वर्तमान काल में मानवाधिकार की अवधारणा बहुत व्यापक हो गई है। अब यहाँ पर ये जानना जरूरी है कि सुरक्षित पर्यावरण एक महत्वपूर्ण मानवाधिकार है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वर्ष 1970 में पर्यावरण सुरक्षा के प्रति जागरूकता और आवश्यकता प्रस्तुत की गई है। बढ़ता औद्योगिकरण और ऊर्जा की बढ़ती आवश्यकता के कारण पर्यावरण के लिए खतरा निर्माण हो रहा है, ऐसा पर्यावरण विशेषज्ञों का मत है। अब उद्योग उनके कारण पर्यावरण पर खतरा आता है क्योंकि उससे निकलने वाले जो केमिकल हैं, रासायनिक क्रियाएँ हैं जो पर्यावरण को नष्ट करती है। तो ये पर्यावरण को खतरा निर्माण निर्मित करती हैं। तो पर्यावरण जो विशेषज्ञ है उन्होंने बताया है कि ऐसे औद्योगिकरण से और बढ़ती ऊर्जा की जो आवश्यकता हो रही है उसे पर्यावरण को खतरा हो सकता है।
उन कार्यकर्ताओं ने 22 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तर को प्रथम वसुंधरा दिवस मनाया। 22 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तर को प्रथम वसुंधरा दिवस मनाया गया। खेती में बड़ी मात्रा में उपयोग में लाई जाने वाली रासायनिक खादें और कीटनाशक औषधियां, वाहनों के कारण उत्पन्न होने वाले ध्वनि प्रदूषण, परमाणु ऊर्जा भट्टियां से होने वाला किरणोत्सर्ग, एक्सरे जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं, तेल रिसाव अथवा रासायनिक गैसों का रिसाव आदि के कारण पर्यावरण असुरक्षित बनता है और विभिन्न समस्याओं निर्माण होती है। इस अनुभूति में पर्यावरण सुरक्षा का प्रश्न अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में आने लगता है। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में के बाद वैश्वीकरण की बाढ़ आने पर राष्ट्रों पर पर स्वावलंबन बढ़ गया और उस कारण पर्यावरण की समस्या हल करने में कई राष्ट्रों को आपसी सहयोग की आवश्यकता निर्माण हुई है। वातावरण प्रदूषित होने अथवा तेल या गैस का रिसाव होने के कारण पर्यावरण के लिए निर्माण होने वाला खतरा एक राष्ट्र तक सीमित नहीं रहता है, उसके परिणाम भी दीर्घकालीन होते हैं। अतः इन समस्याओं के निवारण हेतु उपाय योजना करने करने के लिए राष्ट्रों को एकत्रित होकर सहमति और सहयोग से कार्य करना आवश्यक जान पड़ता है। वनस्पति और प्राणियों की प्रजातियां नष्ट होना, मृदा की उर्वरा शक्ति कम होना, पानी की किल्लत, वर्षा की मात्रा कम अधिक होना, तापमान बढ़ता, नदियां तालाब सूखना, नदियों समुद्र का प्रदूषण, नए रोग की निर्मित, एसिड वर्षा, ओजोन की परत का क्षीण होना, ये सब पर्यावरण ह्रास के दुष्परिणाम हैं। इनमें से कुछ परिणाम विशिष्ट राष्ट्र की एक सीमित होते हुए भी उनमें दीर्घकालीन परिणामों के कारण उन प्रश्नों का वैश्विक स्वरूप प्राप्त हुआ है। तो कुछ प्रश्न मूल रूप से वैश्विक रूप में होते हैं। तो पर्यावरण सुरक्षा यह अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा माना जाता है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमें पर्यावरण की सुरक्षा करना है। जैसा कि अभी मैंने बताया था 1990 में क्या हो गया कि उसके बाद वैश्वीकरण की बाढ़ आने लगी। अब एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के पर स्वावलंबन, एक दूसरे के ऊपर निर्भर नहीं लगे।
और जब जब भी पर्यावरण की समस्या आई, तब वह पर्यावरण की समस्या को हल करने के लिए एक दूसरे के साथ खड़े रहे, क्योंकि यह समस्याएं अंतरराष्ट्रीय रूप में लेने लगी। यह समस्याएं अंतरराष्ट्रीय रूप जब लेने लगी तो ऐसी समस्याओं को हल करने के लिए सभी राष्ट्र आगे आए। खासकर यह उन्नीस सौ नब्बे के बाद बहुत अधिक हुआ, वैश्वीकरण की बाढ़ आ गई उन्नीस सौ नब्बे और राष्ट्रों का पर स्वावलंबन बढ़ गया, जैसा कि अभी हमने इस बात पर चर्चा की। तो ऐसी स्थिति में एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र की समस्याओं को हल करने के लिए खड़े रह गए और इसमें राष्ट्र, हर राष्ट्र का जो आपसी सहयोग है वह बहुत आवश्यक और बहुत आवश्यकता महसूस हुई। और बहुत सारे ऐसे रिसाव हुए जो पर्यावरण को नष्ट कर नष्ट कर देते हैं। और जब ऐसे रिसाव होते हैं, केमिकल रिसाव या गैस रिसाव, तो वह केवल एक राष्ट्र के नहीं होते हैं, वह एक राष्ट्र तक सीमित नहीं रहता है, वह कई राष्ट्रों तक पहुंच जाता है। जैसे कि कोरोना की महामारी अगर हम देखें तो अगर ये चीन से निकला, उसके बाद वह धीरे धीरे सभी राष्ट्र तक पहुंच गया और सभी राष्ट्रों में इसका असर दिखाई दिया। विश्व स्तर पर यह महामारी फैल गई। तो ऐसे जो प्रदूषित चीजें हैं, जैसे किताब में गैस के बारे में दिया, तो गैस का भी रिसाव भी इतना फैल जाता है, वह धीरे धीरे सर्वत्र वैश्विक स्तर पर फैल जाता है। वहां पर ऐसी समस्याएं जो हैं निर्मित होते रहते। तो इस तरह से मानवाधिकार के रूप में हमारे सामने जो समस्याएं हैं और मानवाधिकार के द्वारा जो नियम बनाए गए, जो मानवाधिकार के नियम बनाए गए राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर, हमने उसका अध्ययन किया।
हमने मानवाधिकार, अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार में मानवाधिकार अवधारणा का उदय और पर्यावरण और मानवाधिकार और मानव, इन चार चार टॉपिक पे हमने अभी चर्चा किया। मैं आशा करता हूं बच्चों कि आप लोगों को यह जो चार टॉपिक दिए पढ़ाए गए अभी ANTARASHTRIYA SAMSYA के माध्यम से, आप लोग को समझ में आया होगा, समझ गए होंगे। तो अभी जो आपको बताया गया उस पे आधारित कोई प्रश्न अगर कोई छात्र पूछना चाहता है तो पूछ सकता है। ANTARASHTRIYA SAMSYA, मानवाधिकार, अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार में मानवाधिकार, मानवाधिकार अवधारणा का उदय, मानवाधिकार और भारत और पर्यावरण, ऐसे चार महत्वपूर्ण टॉपिक का हमने अभी अध्ययन किया ANTARASHTRIYA SAMSYA के पाठ के माध्यम से। इसमें मानवाधिकार क्या है, उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार में मानवाधिकार अवधारणा का उदय, फिर मानवाधिकार और भारत और पर्यावरण। ये जो टॉपिक थे सब मानवाधिकार से ही संबंधित है कि मानवाधिकार मनुष्य संबंधित जो भी वस्तु है उनका संरक्षण कैसे होगा। मूलभूत अधिकार, मौलिक अधिकार, रोटी कपड़ा और मकान, और इस प्राकृतिक जीवन में प्रकृति में जीने के लिए मनुष्य के ऊपर कोई संकट या समस्या न आए, इसका निराकरण कैसे किया जाए, इसका अध्ययन हमने इस पाठ के माध्यम से किया है। तो जो भी टॉपिक थे वह सब मानवाधिकार से संबंधित थे। हमने देखा कि हर जगह मनुष्य की सुरक्षा, मनुष्य का संरक्षण, जैसा कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और मनुष्य को की जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं, रोटी कपड़ा और मकान, इन सारी चीजों को एक साथ रहकर विश्व स्तर पर जो मानवाधिकार बना वह किस तरह से उचित रूप से लागू हो, सदैव इसमें न्याय मिले, जो मनुष्य के अधिकार है वह मिले, लोगों के अंदर समता की भावना हो, बंधुत्व की भावना हो, ऐसे तथ्यों को किसी भी छात्र को कुछ समस्या हो सकता है। आप लोग का सभी का धन्यवाद। हमारे साथ जो जुड़े रहे हमारे सीएनओ, उनको मैं धन्यवाद देता हूं। और यह पाठ टॉपिक यही पूरा होता है। आगे हम कोई दूसरा एक क्या कहते हैं इतिहास या राजनीतिक शास्त्र का पाठ लेकर उपस्थित रहेंगे। सभी को धन्यवाद देता हूं। नमस्कार।